Hey everyone, welcome back to the channel. मैं गीता स्वागत करती हूँ आपका अपने इस नए वीडियो में। सो फ्रेंड, आज उठी तो मॉर्निंग में बहुत ही ज़्यादा घना कोहरा था, क्योंकि कल बारिश हुई थी तो बारिश की वजह से बहुत कोहरा हो गया था, लेकिन ठंड उतनी ज़्यादा नहीं थी। तो आप लोग देख सकते हैं, आप लोग भी बताइएगा क्या आपके यहाँ भी ये वाली बारिश हुई है, और अगर हुई है तो यस ज़रूर लिखिएगा। और उसके बाद वाला जो दिन था वो बहुत ही घना कोहरा था। तो यहाँ पे मैं मॉर्निंग में तैयार होके बैठी हूँ विद्यालय जाने के लिए और अपने ब्लॉग को देख रही थी मैं, क्योंकि अभी थोड़ा सा टाइम था और मैं पहले तैयार हो गई थी। क्योंकि अभी मैं मॉर्निंग में क्या होता है ना, मैं उठ के बस खाना बनाने लग जाती हूँ, क्योंकि सात बजे उठती हूँ और खाना बनाती हूँ, फिर तैयार होकर तुरंत विद्यालय के लिए निकल जाती हूँ। क्योंकि रात में होता है ना, पढ़ते पढ़ते लेट हो जाता है, फिर बहुत सारे हो जाते हैं काम, तो उसको करते हैं तो तो टाइम हो जाता है विद्यालय जाने का। दिन मैं विद्यालय चली गई और ये वीडियो है विद्यालय से आने के बाद का मैं पढ़ रही। मैंने सोचा जितना भी टाइम मिले जल्दी जल्दी Syllabus को कवर कर लो। और यहाँ पे मैं क्लास नाइन्थ का मैथ लगा रही थी एन सी ई आर टी बुक से, क्योंकि क्लास टेंथ का मैंने लगा लिया है और बस दो चैप्टर उसमें बचे हुए हैं, एक है सांख्यिकी और एक है प्रायिकता। और प्रायिकता का जो चैप्टर है मैं उसको मोबाइल से ही कवर करूँगी और सांख्यिकी वाला भी मैं मोबाइल से ही कवर करूँगी, इसलिए उसको छोड़ दिया है। और क्लास नाइन्थ का मैं मैथ कवर कर रही हूँ और इसमें भी सांख्यिकी वाला चैप्टर है, तो और बाकी मैं कर लूँगी। और ये वाला भी चैप्टर दोनों को साथ में मैं कर लूँगी, क्योंकि मैंने देखा टी आर ई टू में दो क्वेश्चन आए थे, तो इसको ज़रूरी है। और इससे रिलेटेड और भी जो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं फ्यूचर में, उसको भी पढ़ना ज़रूरी है, क्योंकि इसको, इसके जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं ना, थोड़े से इसका जो फॉर्मूला है वो थोड़ा सा लेंदी है, तो आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी याद करने की। बाकी और सब चैप्टर अच्छे हैं और बहुत ही अच्छा लगता है मैथ्स लगाने में। अभी मैं एडवांस मैथ नहीं कर रही हूँ, बस बेसिक मैथ कवर कर रही हूँ। देन मेरा जब अभी ये हो जाएगा ना तीन चार दिन में, और उसके बाद फिर मैं लगाऊंगी एडवांस मैथ, क्योंकि एडवांस मैथ में भी बेसिक मैथ थोड़ा-थोड़ा आ जाता है। तो अभी बस यहाँ से कवर कर रही हूँ। टेंथ का मैंने कर लिया, नाइन्थ का आज कर रही हूँ, एट सेवन सिक्स तीन दिन में तीन और कवर कर लूँगी और एक दो दिन में एक्स्ट्रा मैथ और थोड़ा पढ़ लूँगी जो बचा रहेगा। देन उसके बाद मैं एडवांस मैथ करूँगी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लास नाइन्थ का मैथ मैं जो लगा रही थी, इसमें मैंने लगाए हैं सारे चैप्टर इधर, और ये बस ये दो चैप्टर आज भी मैंने छोड़ दिए क्लास नाइन्थ के।
क्योंकि इसको भी मैं पढ़ूँगी। और ये पृष्ठीय क्षेत्रफल वाला चैप्टर काफ़ी इंटरेस्टिंग है और लगाने पे मज़ा भी आता है। और यहाँ पे कुछ प्रमेय मैंने लिखा है जो डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाते हैं इससे, तो इसको लिख लिया ताकि मैं याद कर लूँ। देन इसके बाद मैंने अपना पढ़ा बायोलॉजी, और बायोलॉजी में आज मैं कवर कर रही थी जो रोग होते हैं, रोग का वाहक कौन होता है, और फिर विटामिन्स मैंने पढ़े और कुछ ऐसे ऐसे बहुत सारी चीज़ें पढ़ी जो ऐसे बॉक्स बना के देता है, वो वाली चीज़ें मैंने पढ़ी। तो आप लोग बताना आप लोग की तैयारी कैसी चल रही है। और कुछ कमेंट आ रहे थे कि स्ट्रेटजी बताइए प्राइमरी के लिए भी, और प्राइमरी के लिए प्रैक्टिस सेट मांग रहे थे। तो जैसे ही मेरे पास होता है मैं आपके पास ज़रूर शेयर करूँगी प्रैक्टिस सेट, और स्ट्रेटजी भी आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी, आप किस तरह से पढ़ सकते हो। बस आपको मुझे फॉलो करना है, मैं कैसे कर रही हूँ और कहाँ से क्या-क्या पढ़ रही हूँ। आप भी अगर ऐसे ही फॉलो करोगे ना तो ज़रूर पास हो जाओगे। और आने वाले वीडियो में मैं बताऊंगी कल या परसों में कि कौन-कौन से टॉपिक हैं मैथ्स के जो आपको मस्ट हैं करने। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए।
सो हेलो एवरीवन, आप सभी ने देख ही लिया होगा, मैंने सुबह में ही आपको भेज दिया था, कल सुबह में ही भेज दिया था कि तीसरे चरण चरण में जो बहाली हो रही है, टोटल कितने पद हैं और कितने पदों पर सिक्स टू एट के लिए बहाली होनी है या फिर प्राइमरी के लिए बहाली होनी है। तो आप लोग ये देख सकते हो, या फिर यहाँ मैंने लगा दिया है, यहाँ से आप देख लीजिए। इसमें है प्राइमरी के लिए अट्ठाईस हज़ार छब्बीस पद हैं और सिक्स टू एट के लिए उन्नीस हज़ार सत्तावन पद हैं। तो इसी में सभी कैटेगरी वाइज सभी का है, मतलब टोटल सिक्स टू एट के लिए आए हैं उन्नीस हज़ार सत्तावन। तो इसी में से आपको एक सीट क्लियर करना है, तो अच्छे से पढ़ाई करिएगा। और कंपटीशन बहुत ही ज़्यादा टफ होने वाला है, क्योंकि ये भी सुनाई दे रहा है कि बिहार में इस बार पचहत्तर परसेंट आरक्षण लागू हो चुका है। अगर ऐसा सही है तो अदर स्टेट वालों को बस पच्चीस परसेंट मिलेंगे, तो उसी में से पच्चीस परसेंट में से ही बिहार के जनरल और अदर स्टेट वाले को सभी को क्वालिफाई करना है। तो कंपटीशन बहुत ही टफ है। और टोटल जो पद है वो छियासी हज़ार चार सौ चौहत्तर हैं। तो सबसे ज़्यादा पद जो है वो है प्राइमरी में अट्ठाईस हज़ार छब्बीस पद हैं। तो आप लोग लग जाइए अपना तैयारी करने में और अच्छे से तैयारी करिएगा, क्योंकि अभी जो ये वाली बहाली आई है टी आर ई थ्री की, ये होनी नहीं थी बट अचानक से आई और हो रही है। और अगस्त में जो बोली गई है, क्या पता इलेक्शन होने के बाद मुद्दा चेंज हो जाए और vacancy ही ना आए। तो जो लोग फॉर्म नहीं अप्लाई कर रहे हैं वो लोग ज़रूर अप्लाई करें, क्योंकि सरकार का क्या मूड होता है क्या नहीं होता है ये हम लोग नहीं जान सकते हैं। और अगर मौका मिला है तो ये मत काउंट करिए कि मेरा टू टाइम अटेम्प्ट हो गया है तो तीसरा हो जाएगा, तैयारी नहीं हुई है।
फॉर्म भरिए, अच्छे से तैयारी कीजिए और एग्ज़ाम देने जाइए। क्या पता आप अच्छी तैयारी के इंतज़ार में इस बार फॉर्म अप्लाई ना कर पाओ और फिर आगे vacancy ही ना आए या फिर बहुत दिनों बाद vacancy बहुत दूर चली जाए, तो ये भी बात हो सकती है। तो सब आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपको तैयारी करनी है तो अच्छे से तैयारी कीजिए, फॉर्म अप्लाई कीजिए। और मेरा फॉर्म जो है वो आधा अप्लाई हो चुका है और उसमें बस अभी फ़ोटो अपलोड करना है एंड लास्ट के जो कुछ प्रोसेस है वो करने हैं, क्योंकि और जो है फीस कट हो चुका है मेरा, तो आधा हो चुका है, आधा एक दो दिन में हम कंप्लीट कल जाके कंप्लीट करा लेंगे साइबर से, क्योंकि आधा जो है फीस कट होने तक का वहाँ तक घर पर ही हुआ है। तो आप लोग बताइए आप लोग की पढ़ाई कैसी चल रही है। और फ्रेंड्स मैथ के कुछ टॉपिक हैं जो आपको ज़रूर कवर करने चाहिए, जो जिससे मैंने देखा सांख्यिकी वाले चैप्टर से दो क्वेश्चन आए हुए थे, जिसमें था एक माध्यिका <coughs> एक माध्यिका निकालना था और एक समांतर माध्य निकालना था। तो आपको इसमें क्या करना है, माध्यिका, माध्य और बहुलक ये तीनों निकालने सीख लेना है। और ये भी सीख लीजिए समांतर माध्य सांख्यिकी वाले चैप्टर से कैसे निकाला जाता है। और आज मैंने सीखा है, तो अगर आपको वीडियो कहीं से नहीं मिलता है तो आप लोग मुझे कमेंट करिएगा, मैं ज़रूर ये आप लोग को बता दूँगी ये किस तरह से एक वीडियो में बना के डाल दूँगी ये चारों का, तो किस तरह से आपको सीखना है तो आप लोग देख लेंगे। क्योंकि अगर मैं ऐसे पिक्स डाल दूँगी तो मे भी आपको ना समझ में आए, क्योंकि थोड़ा उलटफेर है इसके जो फार्मूले हैं, क्योंकि इन इन्होंने जो दिया था ना माध्यिका माध्यिक निकालने के लिए, उसमें बस उन्होंने वर्ग अंतराल मांगा था। तो जो वर्ग अंतराल होता है और ये होता है बारंबारता होता है, तो उसका माध्यक वाले में संचयी बारंबारता निकालते हैं सबको ऐड करके तिरछा, जो टोटल आता है उसमें एन बाई टू का भाग देते हैं, और जो एन बाई टू आता है उस देखते हैं कि वो जो आया हुआ है वो किस वर्ग अंतराल की संख्या में है, तो इस तरह से निकालते हैं। मुझे भी नहीं आता था, मैंने भी आज सीखा है। तो होप करती हूँ आप सबको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.